Hello students, welcome back to CUET Adda247. My name is Varun Goel. Students, मैं आप सभी के लिए, जैसा आपको पता है, मैं रेगुलरली डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ एक नई अपॉर्चुनिटी लेके आता रहता हूँ अदर देन सीयूईटी। तो बहुत सारे बच्चे, जैसा आपको सभी को पता है कि आपका सीयूईटी का एग्जाम ऑनगोइंग है और थोड़े से यहाँ पे आपके ग्लिचेस रहे हैं, अ, सीयूईटी के पूरे प्रोसेस में, तो इसके ऊपर मैं चर्चा नहीं करूंगा, लेकिन आपके सामने मैं कहूंगा कि अदर देन सीयूईटी जो क्लास ट्वेल्थ का बच्चा है वो किस तरीके से अपने एस्पिरेशन जो उसके हैं, उसके जो ड्रीम्स हैं, उसके जो मैं बोलूँगा ख्वाब हैं जो उसने देखे थे कि आफ्टर the आफ्टर his और हर क्लास ट्वेल्थ वो किसी एक बड़ी यूनिवर्सिटी में जाएगा, बड़े कॉलेज में जाएगा और अपना भविष्य बहुत ज़्यादा उज्जवल करेगा। तो बच्चों, ये एक एग्ज़ाम है ICAR का, जिसके थ्रू आप लोग एक अच्छा भविष्य अभी भी देख सकते हो। और आप सभी को पता होगा, मैं थोड़े से स्टार्ट्स के ऊपर बात करूंगा अगर, तो आप हमारा जो देश है, हमारा जो इंडिया भारत देश है, वो आज की डेट में भी एग्रीकल्चर या फिर मैं बोलूँ कृषि पे बहुत ज़्यादा आधारित है। उसकी इकोनॉमी, उसकी अर्थव्यवस्था बहुत ज़्यादा आधारित है हमारी कृषि के ऊपर। तो इसी के, इसी सारी चीज़ों को मैं मद्देनज़र रखते हुए मैं आप सभी के लिए एक बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी लेके आया हूँ ICAR की। तो इसके थ्रू आप लोग ये जो हमारा एग्रीकल्चर इंडस्ट्री है, इसमें एक बहुत ही बड़ा क्रूशियल रोल आप लोग प्ले कर रहे होंगे। आप लोग को पूरा अच्छे समझाऊंगा, पूरा Exam Eligibility डिटेल्स बताऊंगा, कोर्स बताऊंगा, Exam Pattern बताऊंगा, Syllabus बताऊंगा, Colleges बताऊंगा कि कौन से कौन से Colleges आपके हैं, कितने नंबर ऑफ Colleges हैं, क्या आपकी स्ट्रीम होनी चाहिए क्लास ट्वेल्थ के अंदर जिसके थ्रू आप लोग ICAR के अंदर एडमिशन ले सकते हो, फ्यूचर प्रोस्पेक्टिव्स क्या होने वाले हैं, कैसे आपका भविष्य उज्जवल बनने वाला है। तो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के इस सेशन को। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूंगा तो ICAR, बच्चों के मन में बहुत ज्यादा डाउट ये था कि सर ICAR है क्या। तो Indian Council of Agriculture Research एक एपेक्स बॉडी है हमारी इंडियन गवर्नमेंट की, जो कि आपको कोऑर्डिनेट करती है, गाइड करती है, मैनेज करती है और रिसर्च करती है और पढ़ाती है एग्रीकल्चर या फिर मैं बोलूं कृषि के डोमेन के अंदर, राइट, स्टूडेंट्स को करती है। अब क्या है, ये Ministry of Agriculture and Farmers Welfare के अंदर आती है, उसके तहत अंतर्गत आती है ये। अब क्या है, ICAR system of India has 74 agriculture university, 74 agriculture universities हैं आपकी इसके अंदर। आपको पता चल रहा होगा कि कितना ज्यादा आपके पास ऑप्शन बढ़ जाता है इसके अंदर अगर आप लोग इसको एस्पायर कर रहे हो। 74 एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज में एडमिशन लेने का आपको मौका मिल रहा है। 74 एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज के अंदर 63 आपकी स्टेट यूनिवर्सिटीज हैं और उसके अंदर 4 आपके ICAR DUs हैं, और जो कि IAR, IARI, IVRI, NDRI, NCIFE, 3 central agriculture universities हैं जो कि आपका इम्फाल में है, एक पूसा में है और एक झांसी में है।
चार सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं आपकी, एक है B H U, A M U, Visva Bharati and Nagaland university. तो आप लोग सोच रहे होंगे कि इस इतनी बड़ी यूनिवर्सिटीज के अंदर भी आपको एग्रीकल्चर के अंदर अगर आपको क्या बोलेंगे एडमिशन लेना है तो ICAR का ही आपको एग्जाम देना होगा, इम्तिहान देना होगा, एंट्रेंस एग्जाम देना होगा, जिसके थ्रू आप लोग ICAR के अंदर एडमिशन ले रहे होंगे। ठीक है, अब this is one of the largest agriculture system in the world. सोचो इतना बड़ा कृषि पे जो मैं बोल रहा हूँ ना, हमारी अर्थव्यवस्था जो है वो उसका एक बहुत ही क्रूशल, एक बहुत ही मेजर हिस्सा आपका एग्रीकल्चर से आता है। तो इसी को चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए इंडियन गवर्नमेंट ने, भारत सरकार ने इसके ऊपर इतना ज़्यादा इन्वेस्ट कर रखा है। और मैं बोल, इसमें साफ साफ लिखा हुआ है largest agriculture research system in the world, largest है। तो सोचिए आप एक इंडियन गवर्नमेंट के अंदर, मैं बोलूंगा हमारे भारत के अंदर आप लोग कितने मेजर डिसीजंस लेने की पावर हो जाएगी आपकी अगर आप इसके अंदर अपना भविष्य बनाएंगे तो, राइट। इसमें आपके पास world wide admitting more than 28,000 student at UG level, undergrad level पर 28,000 बच्चे इसमें एडमिशन ले रहे होते हैं, 17,500 बच्चे पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पे दे रहे होते हैं और डॉक्टर लेवल पे दे रहे होते हैं। तो एक बहुत ही बड़ा मैं बोलूंगा एग्जाम है। अब इसके Exam Eligibility के बारे में मैंने बता दी, बात करने की कोशिश करता हूँ और कितने पैटर्न्स होते हैं, कितने एग्जाम्स होते हैं ICAR के अंदर, तो उसके ऊपर मैं बात करता हूँ। पहला होता है अंडर ग्रेड लेवल पे, मैं बोलूंगा क्लास ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट्स के लिए। फिर होता है पीजी लेवल पे, पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पे, कि ग्रेजुएशन के बाद आप जब जिस चीज को आप परस्यू कर रहे होते हो, और उसके बाद होता है आपका क्या, पीएचडी लेवल पे, राइट। पीएचडी लेवल के ऊपर बातें हो रही होती हैं। तो अंडर ग्रेड लेवल पे all the 15 seats in the bachelor degree program in agriculture and allied sciences है एट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज। ये सारी यूनिवर्सिटीज आपको दे रखी हैं एनडीआरआई करनाल पे, झांसी पे, पूसा में। And the award national level talent scholarship in agriculture and allied sciences के ऊपर भी इसमें है। पोस्ट ग्रेजुएट की अगर मैं बात करूंगा, is all India entrance exam for admission to 25 seats in masters degree program is accredited agriculture universities, 100% seat at IARI, IVRI, NDRI, CIFE, RLBCAU, Jhansi, doctor RPCAU, Pusa and awards of the scholarships हैं। इसके बाद ही आपकी पीएचडी के अंदर भी आपका मैं बोलूंगा इसमें स्कोप मिलता है। तो सोचिएगा अगर आप लोगों को इसमें as a fall back option भी नहीं बोलूंगा मैं, अगर आपको अपना भविष्य बनाना है ना तो आप पीएचडी तक भी कर सकते हो इसके अंदर। इतना परसुइंग, इतनी बूमिंग इंडस्ट्री है ये। तो हर एक स्टूडेंट को मैं यही कहूंगा आप इसकी थोड़ी सी जानकारी ज्यादा लीजिएगा। Adda247 की पूरी टीम आपके साथ खड़ी है, आपको पढ़ाएगी भी, आपको गाइड भी करेगी ICAR के लिए और सारी चीजें आपके लिए कराएगी यहाँ पे, है ना। अब क्या है, कितनी फीस है, साढ़े सात सौ, साढ़े सौ सत्तर रुपए फीस है अगर आप जनरल कैटेगरी से ताल्लुकात रखते हैं। अगर आप ओबीसी से ताल्लुकात रखते हैं साढ़े सात सौ रुपए फीस है।
अगर आप एस सी, एस टी या ट्रांसजेंडर से ताल्लुकात रखते हैं तो तीन सौ पिछहत्तर रुपए फीस है आपकी, ठीक है। अब अंडर ग्रेड लेवल की बात करेंगे क्योंकि हमारे चैनल पे मैक्सिमम जनता अंडर ग्रेड यूजी लेवल की स्टूडेंट जनता है, तो उनकी मैं बात करूंगा। तो आपका एग्जाम ढाई घंटे का होता है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस डेढ़ सौ होते हैं ईच सब्जेक्ट, ईच मैं बोलूंगा ईच सब्जेक्ट से पचास क्वेश्चंस आएंगे। अब सर कौन से कौन से सब्जेक्ट होंगे उनकी मैं बात करूंगा, जिससे आप लोग क्लास ट्वेल्थ में जो जो आपके एग्जाम्स अगर होंगे आपने दिए होंगे तो उसी के थ्रू आप ये एग्जाम दे पा रहे होंगे। पहला एग्जाम है आपका PCB, physics chemistry bio, physics chemistry agriculture, ये अगर आपने एग्जाम दिए हैं तो आप लोग इसका एग्जाम दे पा रहे होंगे। और अगर मैं बात करूंगा आप कि चार मार्क्स आपको सही क्वेश्चन पे अटेम्प्ट करने में मिलते हैं, एक मार्क्स आपका डिडक्ट होता है अगर आप गलत क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हो। ये इंपॉर्टेंट डेट्स हैं। अब मैं आपको बता देता हूं कि बहुत सारे बच्चों के मैसेज में मेल्स पढ़ रहा था कि वो गलत पहुंच पा रहे हैं, तो मैंने आपको कहा कि आप डायरेक्टली जो ये कंडक्टिंग बॉडी है इसका nta.ac.in पे जाइएगा, आपको यहाँ पे फिफ्थ नंबर पे ICAR entrance exam के बारे में पता चलेगा। रीड मोर अगर आप करेंगे इसके अंदर तो आपके पास ये देखो पब्लिक नोटिस आ गया है। इसकी डेट्स क्या है, तेरह, चौदह, पंद्रह तारीख है अंडर ग्रेड लेवल की, और अगर आप पीजी लेवल की बात करेंगे तो बीस सितंबर है, ठीक है। और लास्ट डेट ऑफ सबमिशन अभी भी इसकी बाकी है छब्बीस अगस्त दो हज़ार बाईस तक। आज है चौबीस अगस्त, छब्बीस अगस्त दो हज़ार बाईस तक आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हो। जाओ इसे फिल करो, आपकी इतनी बड़ी दौलत नहीं मांगी जा रही है आपसे, जाइएगा इसे फिल कीजिएगा, ठीक है। छब्बीस अगस्त है इसकी लास्ट डेट पेमेंट की भी है, और आपका करेक्शन विंडो खुलेगी आपकी अट्ठाईस से इकतीस तक। तो बच्चों इसको बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से आपको फिल करना है, और मैं सारे बच्चों को यही दरख्वास्त करूंगा, आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट मैं बोलूंगा एक सबसे अच्छी अपॉर्चुनिटी उभर के आ रही है, आप सभी को इसको अवेल करना चाहिए। अड्डा 24/7 की टीम आपके साथ खड़ी है, आपको पढ़ाई की भी गाइड भी करेगी ICAR के लिए, और आपके पास एक बहुत ही उज्जवल भविष्य बनाने का ऑप्शन है। So students that's all for today in this session. I hope आपको कुछ एक मैं जानकारी दे पाया हूँ, एक स्ट्रक्चर्ड वे में मैंने जानकारी लाने की कोशिश करी। एलिजिबल स्टूडेंट कौन है, क्या उसके पास क्लास ट्वेल्थ में पेपर सब्जेक्ट होने चाहिए, कब कब आपका एग्जाम होने वाला है, क्या उसका पैटर्न होने वाला है, कितने घंटे का एग्जाम होने वाला है, कितने उसके अंदर क्वेश्चन आएंगे, सारी चीजें मैंने इसके अंदर आपके साथ डिस्कस कर दी हैं। तो अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स में भी बताइएगा, और आप भी अगर आप इन सारी स्ट्रीम से ताल्लुकात रखते हैं तो आपको भी ये फॉर्म फिल करना चाहिए। तो that's all for today in this session students, take care, God bless you, bye bye.